कहने के लिए वो सिर्फ एक नर्स थी पर मरीजों को कभी किसी की मा, कभी किसी की बहन और किसी की बेटी के हिसाब से संभालती थी वो एक तुम ही हो जो किसी भी बच्चे को इंजेक्शन लगवाने के लिए इतना excited कर सकती हो हम दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं और हमारे इस रिष्टे का अगला पढ़ाओ तो शादी ही होना चाहिए ना यह तुम्हारे काम है ना उस पेशिंग के पती ने परच्चे वाली सारी दोईयां खरी दी थी, कहां गई? तुम्हें पता भी है इसमें कौन-कौन इंवर्ट है? जिस शिस के बार में पता ना हो ना उसमें घुसने की कोशिश मत करो वो शीतल पता नहीं उसको कहां से बता चला कि मरीजों के दवाईयों का जोल कर रही हूँ अगर नेक्स टाइम से मुझे फिर से पकड़ लिया ना, मेरी नौकरी तो जाएगी, आपकी तो पूरी डिग्री छीन ली जाएगी सर, इसे पहले की बात बिगड़ जाए हमें शीतल का कुछ नगुस्तो करना पड़ेगा सीतल उड़ागे केस के बारे में आपसे और आपके स्टाप मेंबर से पूस्ताश करनी रहा है ड़क्टर उबहे ने रिजाइन कर दिया, उन्होंने कहीं और जोइन कर लिया है आखिर कब तक, कब तक तुम उसे ऐसे जिन्दा रखोगे जब तक वो खुद हार माननी जाती तब तक प्रिजेश, मुझे एक पब्लिक इंटर्स लिटिगेशन फाइल करनी है नाम शीतल उड़ा के, एक्स नर्स, समझेक्ट, मसी किलिंग पता की आगे क्या होगा लेकिन मुझे अपने देश के लॉज सिस्टिम्स और जजजस के डिसिजन्स पे पूरा भरोसा है 37 सालों से उस हॉस्पिटल वार्ड में एक बेट पे पड़ी हुई शीतल का दर्द अगर वो समझ पाए, तो वो ज़रूर उसे इस संदगी से आजादी रहे